All right ladies and gentleman, तो आज हम बात करेंगे कि section 9 और राइट टू रेजिडेंस में क्या फ़र्क है। ओके, तो मैंने मतलब बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता कि यार section 9 एक्चुअल में क्या कहता है और राइट टू रेजिडेंस एक्चुअल में क्या कहता है, ठीक है। जब कभी हम बात करते हैं ना कि आपको रहने का अधिकार है, तो वो इस चीज़ को ना section 9 पे ले जाते हैं कि भाई जब पति रखेगा ही नहीं तो कैसे कैसे, ठीक है। तो आज हम इसी बात में आपको मतलब इसी वीडियो में section 9 का डिफरेंस और राइट टू रेजिडेंस का डिफरेंस बताएंगे, ठीक है। तो देखो क्या होता है, जब जो फेरे हो जाते हैं ना, जो शादी हो जाती है, ठीक है, उसके बाद जो वाइफ है ना, वो उसका जो ऑनर होता है ना, वो होता है हस्बैंड, ठीक है। इससे साफ साबित होता है कि भाई जो उसको रहने का पूरा अधिकार है अपने ससुराल में, ठीक है। यहाँ बात हो रही है रहने का अधिकार, ठीक है। अब रहने का अधिकार मैं आपको थोड़ा डिफाइन कर देता हूँ क्या है रहने का अधिकार। जैसे कि मान लो आप रहोगे तो आपसे कोई किराया नहीं मांगेगा उस घर में, ठीक है। जो आप बिल मतलब वहाँ जो भी कुछ चीज़ यूज़ करेंगे तो उस चीज़ का आपसे कोई पर्टिकुलर अमाउंट चार्ज नहीं किया जाएगा, क्योंकि आपको वहाँ रहने का अधिकार है, ठीक है। आप एक लीगल वाइफ हो, हम्म, और मतलब कुछ ऐसा इशू नहीं होगा। और क्वेश्चन आता है कि भाई जो हस्बैंड रख ही नहीं रहा या उसके पेरेंट्स नहीं रखने, देखो कहीं भी कोई भी घर हो, ठीक है, बेशक हस्बैंड को किराया किराए पे लेके रहना पड़े तो वहाँ पे आपको रहने का अधिकार है, ठीक है। जहाँ वो हस्बैंड रखेगा वहीं आपको रख मतलब रहना पड़ेगा, ठीक है। मतलब कंडीशन बता रहा हूँ मैं आपको। नेक्स्ट आता है section 9। तो section 9 आप ना सपोज एक घर है और उसमें नीचे हस्बैंड रहता है, ऊपर वाइफ रहती है, ठीक है। सपोज उनका पता नहीं कुछ हो गया डिस्प्यूट, तो तब भी ना तब भी वाइफ section 9 डाल सकती है। क्यों? उसको कोहेबिटेशन परफॉर्म करवाने हैं फंक्शन वाले। कोहेबिटेशन होता है जैसे शादी के बाद वाले काम, जैसे होता है ना शादी हो गई है, फिर उसके बाद जो पति पत्नी आपस में रहते हैं प्यार से काम करते हैं, जैसे कि बाजार का काम हो गया, मतलब मिल बांट के जो रहते हैं, जैसे कि हस्बैंड की ड्यूटी बनती है कमा के लाओ, वाइफ की ड्यूटी बनती है कि मतलब खाना वाना किचन विचन संभालो, ये वाला काम, ठीक है। तो ऐसे फंक्शन फंक्शन अगर परफॉर्म ना कर रहे हो तब हम section 9 डाल सकते हैं, ठीक है। तो देखो एक ही घर में रह के आप section 9 डाल सकते हो, ठीक है। ये हो गया section 9, यानी कि कंजुगल राइट्स को फुलफिल करना। एक होता है रेज वो राइट टू रेजिडेंस। सपोज आपको घर से निकाल दिया गया है, ठीक है, तो आपका अधिकार है, बेशक पति आपसे प्यार करे ना करे, ठीक है, जो भी है वहाँ के फैमिली वाले अच्छे से रखें ना रखें, यानी कि बिहेवियर उनका अच्छा हो या ना हो, लेकिन आपको उस घर में रहने का अधिकार है पूरा, ठीक है, क्योंकि आपने शादी की है, लीगल मैरिज किया है, ठीक है, समझ रहे हो। तो यही डिफरेंस है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भाई जो आप ना मतलब वहाँ पे रह के भी section 9 डाल सकते हो, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था तो उसमें क्या था, वो फ्लैट में रहते थे, ठीक है, तो उनके हस्बैंड क्या होता था, उनको मतलब ट्रीट नहीं करते थे अच्छे से, वो दूस वो कहते थे कि भाई रहेगी लेकिन तू दूसरे रूम में रहेगी, ठीक है। तो क्या वो section 9 डाल सकते हैं? तो जी बिल्कुल डाल सकते हैं, क्योंकि आपको कोहेबिटेशन वाले और section 9 डील करता है कोहेबिटेशन में, ठीक है। अब कुछ लोग सोचते हैं कि यार पत्नी वापस, मतलब उसको वापस बुलाने के लिए किया जाता है, वो तो देखो अगर मान लो रूठ के जाती है तो इंडियन कल्चर में होता ही है कि अलग हो ही जाते हैं, ठीक है, तब उसको बुलाने के लिए section 9 डाला जाता है। लेकिन जो section 9 ना वो कोहेबिटेशन परफॉर्म करने के लिए डाला, डाला जाता है, ठीक है। तो दोनों चीज़ अलग अलग हैं, right to residence अलग है, ठीक है, और जो कोहेबिटेशन है वो अलग है। हम्म, अब कुछ लोग कहते हैं ना कि भी जब हम रखेंगे नहीं तो कैसे भी राइट राइट है, तो रहने का राइट अलग है, और जो ये कोहेबिटेशन है ना, हस्बैंड अपनी मर्जी से रख रहा हो वगैरह वगैरह, वो अलग है, ठीक है। यानी कि जो ससुराल है ना उसमें आपको एक मका मतलब कमरा मिल जाए ना, तो उसको आप मतलब उसमें आप रह सकते हो अपनी मर्जी से कि भी आपको रहने का अधिकार है, ठीक है। अगर आपको रख नहीं रहे हैं, कैसे रखना है, तो देखो यार हमने वीडियो बनाई हुई है तो आप उनको जाके देख सकते हो, ठीक है। रिपीटिशन हमें वैसे ही पसंद नहीं है तो आप उनको जाके देखो, ठीक है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, अगर वैसे प्यार से बन रही है बात तो ठीक है, अदरवाइज़ आप किसी आपके घर में कोई अच्छी सी पोस्ट पे उसको लेके जाओ, उनको बोलो कि भी ऐसे ऐसे है, या तो आप रख लो प्यार से, अदरवाइज़ हम कोर्ट केस करेंगे फिर आपको दिक्कत होगी, ऐसे मतलब ये सारी बातें आपको एमिसिएबल मैनर मैनर में डील करनी है प्यार से, ठीक है। अब ये नहीं है वहाँ जाके गुथ रहे हैं, क्योंकि at the end of day आपको वहीं ही रहना है, ओके। अब कुछ लोग पूछते हैं section 9 वर्सेस डोमेस्टिक वायलेंस, तो यार देखो section 9 करो, ठीक है, घर बसाना है तो section 9 करो, डीवी अगर आपको बिल्कुल हरास करना हो तो लास्ट बात होती है, ठीक है। तो I hope it is clear, chill man.